Everyone welcome back to my channel this is Fajar Asim Khan. I hope कि आप लोग सब ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे, अपनी खैर फिर लाज़मी मुझे कमेंट करके बताइएगा। अभी जो है वो मैं जा रही हूँ अपने बड़े चाचू की तरफ। सो I thought वो मैं रिकॉर्ड करूँ। पहले वाले व्लॉग मैंने आप लोग से शेयर किए हैं दो दिन के व्लॉग। आज थर्ड डे आज हमने वापस भी जाना है। तो अभी जो है वो चाचू की तरफ हमारा खाना, मैं उनका घर भी आप लोग को दिखाऊंगी, बच्चों से भी मिलवाऊंगी और बहुत सारे फ़न करेंगे। और वापसी का जो व्लॉग है वो भी आप लोग साथ शेयर करूँगी, बहुत सारी चीज़ें बताऊँ, शेयर करूँगी आप लोग साथ। सो आप लोगों ने ब्लॉग को पूरा देखना है, कमेंट करना है, लाइक करना है, शेयर करना है और जो लोग मेरे चैनल पे न्यू हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर दें। ये वाली जो लुक है ये मैंने अपना ईद वाला ही सूट जो है वो आज वेयर किया हुआ है। थोड़ा सा मेकअप जो है वो मैंने चेंज कर दिया था। मैं लाइट में आप लोग को जाके दिखाती हूँ। आंखों का भी मेकअप जो है वो बताएं कैसा लग रहा है। मैंने खुद ही जो है वो थोड़ा बहुत कर लिया है। I hope ये अच्छा ही लग रहा होगा। सो ब्लॉग को पूरा देखिएगा and let's get started. So friends, अभी बस हम लोग चाचू की तरफ जा रहे हैं, निकल रहे थे तो अम्मा मेरे पास ही ठहरी हुई थी। मैंने कहा कि अम्मा आप हेलो करें, तो <laughs> हेलो कर रही हैं आप लोग सबको। मेरी दादी अम्मा की सेहत के लिए दुआ कीजिएगा। और वो कह रही थी कि तू बिल्कुल मेरे ਅਰਗੀ है, जवानी में भी बिल्कुल तेरे ਅਰਗੀ ਸਾਂ। तो मुझे बड़ी बड़ी खुशी होती है जब ऐसे कहती हैं। तो फ्रेंड्स बस अब हम लोग निकल रहे हैं। अम्मा हमारे साथ ही जा रही हैं और साथ मम्मा आप लोगों को नज़र आ रही होंगी, रेडी होके जा रही हैं। और चाची जो है उनसे भी कोशिश करूँगी मिलवाऊँ आपको, और बच्चों से भी। चाची जो है मेरी मम्मा की कज़न भी हैं, यानी मामा और चाची आपस में रिलेटिव भी हैं। हम लोग पहुंच गए हैं चाचू की तरफ और ये उनका घर है, उनका अपना घर है। और अहमद जब बस निकल रहा था, पा, पापा ने कहा कि हम काफ़ी टाइम बाद आए हैं तो बच्चों के लिए कुछ ना कुछ जाके ले आओ। तो ये मेरे ख्याल से अभी केक लेने जा रहा है या मिठाई लेने जा रहा है। और ये इनका घर है। अभी इतना ज़्यादा सेटिंग उन लोगों ने नहीं की अपनी। ये हैं जी माशाल्लाह मेरी कज़न्स, चाचू की बेटियां हैं, तीन बेटियां हैं माशाल्लाह। जो छोटी वाली पीस है ये सिंगल है और जो बड़ी वाली दोनों हैं वो माशाल्लाह से ट्विंस हैं। हमारी फैमिली में कोई भी ट्विन नहीं है, लेकिन ये दोनों जो है वो ट्विंस हैं। आइडेंटिकल ट्विंस तो नहीं है लेकिन ट्विंस हैं और बहुत प्यार करती हैं ये भी सब बच्चों की तरह हमसे। तो जी बस अब हम लोग यहाँ पे बैठे खाना खा रहे हैं। चाची जो वो किचन में मसरूफ़ थी, इसलिए फिर हमने कहा कि चलो हम खाना लगा के तो मतलब खाना स्टार्ट करते हैं, क्योंकि हम लोग का ये प्लान था कि हमने शाम को यहाँ से निकलना है। जैसे कि अभी ये आप लोग जो क्लिप देख रहे हैं तीन बजे का था, तो बाबा ने कहा था कि हम पाँच छः बजे यहाँ से निकल जाएंगे। लेकिन सीन कुछ ऐसा हुआ कि चाचू ने कहा कि आप लोग आज ही मेरी तरफ आएँ और आज ही आप लोग सिर्फ दो तीन घंटे के लिए आपने रुकना और फिर चले जाना, इसलिए मैंने नहीं जाने देना। हम लोग शाम को रात को मतलब खाने पीने का कुछ सेटअप करेंगे अच्छा सा, और सारे भाई और अम्मा भी हैं साथ, तो मिल के जो है वो हम लोग जो है वो गपशप करेंगे वो खूब सारी। तो आपने नहीं जाना, इसलिए अभी हम लोग जो है वो यही प्लान कर रहे थे कि हम लोगों ने क्या करना है, रुकना है या नहीं रुकना। तो साथ साथ खाना इंजॉय हो रहा है। देखें माशाल्लाह सब <laughs> माशाल्लाह सब कितने कद्दू लग रहे हैं। और मैंने जो काजल लगाया था वो आंखों में सारा फैल चुका है इस टाइम। और हुरिया जो है ना ये मुझे बहुत ज़्यादा तंग करती है, तो बच्चों अपना ख्याल रखना बहुत ज़्यादा।
बाय
बाय। तो
बाय बाय बाय।
ये सब मुझसे बहुत ज़्यादा प्यार करती हैं।
बाय।
जब मैं आती हूँ ना तो ये बहुत ज़्यादा खुश हो जाती हैं और जब जाती हूँ तो फिर अभी ये मुझे कह रही हैं कि आप ना
जाते हैं तो हम लोग रोने लग जाते हैं।
हाँ अभी ना ये मुझे कह रही है कि आप ना जाओ, आप यहीं रहो और कुछ दिन रुक जाओ। तो मैं बाबा से बात करती हूँ इस बारे में कि शायद मैं रुक जाऊँ और अगर रुक गई तो फिर इंजॉय करेंगे।
इंजॉय खूब ज़्यादा।
दिल का जलील करोगी।
हाँ।
मुझे तुम अगर यहाँ रुकी तो हमारा क्या बनेगा?
क्या बनेगा?
कोफ्ता।
मुझे खाना कौन बना के देगा मुझे?
हाय।
आए।
जो पीछे वाला क्लिप आप लोगों ने देखा है उसमें मैं लाला की तरफ गई थी, कपड़े वगैरह चेंज करने थे क्योंकि सुबह सुबह हमने सहरी के टाइम यहाँ से निकलना है। मैंने कहा चलो मैं कपड़े चेंज कर आती हूँ। तो जी हम लोग यहाँ बैठे हुए हैं, अब सब चाचू के घर हैं और ये जो क्लिप आप लोग देख रहे हैं ये है जी तकरीबन ढाई बजे का क्लिप था क्योंकि हम लोगों ने सहरी के टाइम निकलना था, इसलिए हम लोग फिर जागते रहे, सोया कोई भी नहीं और सब बैठे हुए थे। अम्मा भी थी पास ही, चाचू ने जो बड़े वाले चाचा उन्होंने सबके लिए जो है वो पिज़्ज़ा मंगवाया, साथ फ्राइज़ थे, साथ बर्गर थे, साथ विंग्स थे, यानी कि फ़ास्ट फूड हम लोगों ने फिर बाहर से ऑर्डर कर लिया था। फिर उसके बाद खाना वगैरह खा के थोड़ी देर बाबा ने रेस्ट किया क्योंकि उन्होंने ड्राइव करना था। और फिर हम लोग सुबह तकरीबन साढ़े चार बजे जो है वो निकले शेखूपुरा से। मेरा प्लान ऐसा था कि मैंने गाड़ी में से सामान निकाल भी लिया था, फिर बाबा, क्योंकि अल्लाह का शुक्र है मेरे बाबा ऐसे हैं कि वो कहते हैं कि जैसे आपकी खुशी है, जैसे आपका दिल चाहता है वैसे करो, कोई ज़बरदस्ती नहीं है कि रुकना है या नहीं रुकना, जैसे दिल करे कर लो। तो उन्होंने मुझ पर टोटली जो है वो छोड़ दिया था, लेकिन फिर मैंने सोचा कि ऐसे मुझे वापस जाने में बड़ी दिक्कत होगी और आगे यूनिवर्सिटी ओपन हो रही है, तो फिर बस हम लोग अब वापस घर जा रहे हैं। और रास्ते का सफ़र जो है वो अल्हम्दुलिल्लाह मतलब अच्छा ही गुजरा क्योंकि मैं तो सोई रही हूँ, मुझे तो कोई आता पता नहीं है। और ये जो क्लिप आप लोग देख रहे हैं बिल्कुल जब मैं bahawalpur के अंदर एंटर हो रही थी ये तब का है। तो उस टाइम मम्मा ने मुझे उठाया कि बच्चों उठ जाओ, अहमद भी सो रहा था और मैं भी, तो उन्होंने कहा कि उठ जाओ क्योंकि bahawalpur पहुँच गए, अभी हम लोग अच्छा सा कोई नाश्ता लेंगे और उसके बाद फिर घर जाएंगे, नाश्ता करेंगे। फिर हम लोगों ने डिसाइड किया कि नाश्ता क्या करना है और काफ़ी दिनों से मेरा दिल चाह रहा था कि हम जो है वो बकरे के पाए खाएं, मामा का भी और मेरा भी दिल चाह रहा था। सो हम लोगों ने जो है वो बाबा ने पूछा तो मैंने कहा कि हम लोग पाए लेते हैं। तो हम लोगों ने फरीद गेट से पाए लिए हैं। जो लोग bahawalpur में रहते हैं उनको पता है कि फरीद गेट के अंदर से आपको हर टाइप का नाश्ता मिल जाता है। तो हमने पाए लिए हैं और अब घर जाके जो है वो नाश्ता करते हैं अच्छा सा। Finally we are at home और अल्हम्दुलिल्लाह हम लोग खैर आफ़ियत से पहुंच गए हैं। बहुत अच्छा सा नाश्ता करने लगे हैं, नान है साथ, चने हैं साथ, मीठी लस्सी है, नमकीन वाली लस्सी है। और मिशल जो है बस ऑफिस जाने के लिए रेडी हो रही थी तो हम पहुँचे हैं। फ्रेंड्स हम लोग फाइनली घर आ गए हैं, अल्हम्दुलिल्लाह खैर से पहुंच गए हैं। सुबह हम लोग सुबह सुबह निकले थे, दस बजे यहाँ पहुंच गए थे, उसके बाद आके नाश्ता किया और सफ़र जो है वो बहुत ही ज़्यादा सोए सोए गुजरा क्योंकि मैं बहुत ज़्यादा रो रही थी। मैंने कहा था कि मैंने रुकना है, लेकिन मुझे यह था कि मैंने यूनिवर्सिटी भी जाना है इसलिए रुक नहीं सकी और बस घर आ गई। मैंने कहा फाइनल्स के बाद जाऊंगी और सोते सोते मेरा सफ़र सारा गुजर गया। दस बजे हम लोग यहाँ पहुँचे थे, उसके बाद बड़ा अच्छा सा नाश्ता किया, मैंने आप लोग को दिखाया था। उसके बाद फिर मुझे नींद ऐसी आई, मुझे पता ही नहीं चला मैं कहाँ हूँ। अभी तीन बजे मैं उठी हूँ, उठ के नहा धो के फ्रेश हुई हूँ और यहाँ पे आप लोग को नज़र आ रहा होगा मेरे सर पे तौलिया अभी भी बांधा हुआ है। तो मैं फिर उसके बाद सोचा कि मैं आप लोग साथ विनर जो है वो बता दूँ, आप लोग को शेयर कर दूँ कि विनर कौन है। तो विनर मैंने पहले सिलेक्ट कर लिया हुआ था और यहाँ पे मैंने वीडियो खोली आप लोग को दिखाने के लिए। कमेंट्स भी मैंने प्रॉपरली निकाल लिया और यहाँ पे ये देख लें, ये आप लोगों के कमेंट है। मैंने आप लोगों को कहा था कि गिव अवे वाली जो वीडियो उसके नीचे आप लोगों ने कमेंट करना है। काफ़ी सारे कमेंट्स थे और आप लोगों ने सबने बहुत प्यार से कमेंट किया था। पहले तो आप लोग सबको thank you so much कि आप लोग सब मेरे ब्लॉग को देखते हैं, प्यार करते हैं, सपोर्ट करते हैं, उसके लिए बहुत बहुत thank you. और मेरा दिल चाहता है कि मैं आप सबको गिव अवे करके सबको कुछ ना कुछ दे दूँ। तो अब मेरी ट्राई यही रहेगी कि कुछ ना कुछ जो है वो मैं गिव अवे करती रहूँ। और ये चार गिव अवे मैंने पहले अनाउंस किए थे रमज़ान शरीफ में कि चार गिव अवेज होंगे, तीन तीसरा ये हो गया, इसके बाद चौथा एक और अभी आने वाला है, वो भी दो तीन दिन तक मैं पोस्ट कर दूँगी। सो, आप लोगों ने ऐसे ही प्यार देते रहना, चैनल को सपोर्ट करते रहना। जो लोग स्पेशली चैनल पे न्यू हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन भी प्रेस कर दें, ठीक है। और जितना हो सके शेयर करें वीडियोस को। और इसके अलावा ये है कि जो विनर है वो मैंने निकाल लिया है यहाँ पे, उसका उसकी आईडी है जी यहाँ पे, ये है जी दुरे हरम। दुरे हरम जो है वो हमारी जो थर्ड गिव अवे है उसकी विनर है। आपको बहुत बहुत ज़्यादा मुबारक हो, कंग्रेचुलेशंस। और आपने करना क्या है, अपनी जो एड्रेस की जो डिटेल्स हैं वो आपने मुझे इंस्टा पे कल तक जो है वो डीएम कर देनी है। मैं फिर चार पाँच दिन तक, छः दिन भी लग सकते हैं, उसको जो है वो डिस्पैच करवा दूंगी। रीज़न ये है कि गर्मी बहुत ज़्यादा होती है, मैंने यूनिवर्सिटी जाना होता है, जैसे मुझे टाइम मिला मैं जाके डिस्पैच करवाऊँगी। परेशान नहीं होना बिल्कुल भी, आपका जो गिफ्ट होता है वो मेरे पास अमानत होती है, वो पहुंच जाता है, चाहे थोड़ा लेट ही पहुंचे। तो बहुत ज़्यादा सॉरी बहुत ज़्यादा जो है वो आप लोगों का बहुत बहुत ज़्यादा thank you. और इंशाल्लाह जो है वो चार दिन बाद उस फिर फोर्थ वाला जो गिव अवे है वो भी मैं पोस्ट कर दूँगी। और आप लोग सोच रहे होंगे कि हर वक्त तौलिया बांध के वीडियो बनाती है, असल में बात यह है कि मैं आधी ज़िंदगी तो मेरे नहाते नहाते गुजर गई है। मैं इस टाइम वीडियो हमेशा शूट करती हूँ तीन चार बजे, जिस टाइम नहा के फ्री हुई होती हूँ, फ्रेश हुई होती हूँ। मैंने सोचा कि वीडियो पहले शूट कर लूँ, फिर बाल ड्राई होते होते बड़ी देर लग जाती है। खैर ये हम लोग किसी और तरफ ही जा रहे हैं। तो आज का जो व्लॉग था वो इतना सही था। ऐसे ही प्यार करते रहें, अपना बहुत सारा ख्याल रखें। Till next video next vlog, अल्लाह हाफिज़।